बोदी जी आपको News 18 Network को यह exclusive interview देने का बहुत बहुत धन्यवाद आपने अपने punishing schedule से हमारे लिए समय निकाला इस interview को हम थोड़ा अलग तरीके से करेंगे कुछ big picture questions पूछेंगे शुरुवात में हमारे सांग हमारे दो colleagues जुड़े हुए हैं एक महराश्चा के anchor हैं दूसरे हमारे करनाटका के editor हैं यह दो states अहम हैं इस चुनाव में तो हमने सोजा कि थोड़े सवाल वो भी आपसे करेंगे शुरू करते हैं पहला सवाल सब्सक्राइब आपको और आपके सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार और मुझे अच्छा लगा कि आपने अपने साथ करनाटका और महराश्चा को भी जोड़ दिया है तो एक वकार से आपने मेरी मदद की है वरना तीनों को अलग-अलग इटरू देता तो शायद मुझे और ज्यादा टाइब दे रहा पड़ता बहुत दनिवाद सभागत है आपका नेट्वर केटिंग केस पहला सवाल, मोदी जी, हम लोग पूरे देश का बर्मन कर रहे हैं इधर दर जा रहे हैं, हम लोग साउथ में थे, बिहार गए और भी महराश में भी थे तो हर जगे ये देखा गया है कि चाहे विपक्ष से बात करें, चाहे आपके उमीदवारों से बात करें लोग कहते हैं कि जब मोदी जी यहां आएंगे तो सब कुछ बदल जाएगा, अभी कुछ नहीं कह सकते हैं मोदी जी आएंगे तो हो सकता है स्वीप हो जाए, हो सकता है सीप निकल जाए तो क्या 2024 के इस चुनाव को हम नरेंद्र मोदी पर एक रेफरेंडम की तरह देख सकते हैं, जन्मत संग्रह की तरह देख सकते हैं? अब ये तो सारा खेल मेडिया के लोकों का होता है, किस समय किस प्रकार से अनालिसिस करना, लेकि मैं इतना कहूंगा, कि मैं कोई चुनाव के समय काम करने वाली सरकार नहीं चड़ाता हूं, अब मेरा दस साल का रेकॉर्ड देखेंगे, तो एवरेज, मैं हिंदुस्तान के किसे ने किसी कौने में गया हूं, जनता के बीच में रहा हूं, और इसलिए मेरा जाना निरंतर चलता रहता है, और चुनाव में मैं मानता हूं कि लोकतंतर का उत्सव ऐसा है, कि सभी राजनितिक दलों का कर्तब यह हैं, कि जादा से जादा लोकों के बीज जाएं, जाकर के एक प्रकार से प्रस्विक्षन का काम होना चाहिए, सम्वाद होना चाहिए, विचार विवर्स होना चाहिए, तो मैं एक राजनितिक शेत्र के कारकरता के लाते, चुनाओ ह्या नहों, मैं इसे अपना कर्तव यु मानता हूँ, और इसलिए पर जाता जहां तक ये दो फेस का सवाल है मैंने ऐसा जर्शाबर्थन बहुत कम चुनाव में देखा है जो मैं इस बार देख रहा हूँ एक प्रकारचे चुनाव जनता जनारदन लट रही है सुशाशन के लिए लट रही है अपने सपनों को साकार करने के लिए लट रही है ऐसा मुझे लगता है साइड मैं तो साइड एक निमित हूँ इस बार मेरा जरा ज्यादा उत्सा है लोगों के बीड जाने का हूँ पहरे के तोलना में साइड मैं ज्यादा बार जाना भी चाहता हूँ इसलिए कि जो जन्ता जनार्दन इतने उमंग उच्छा के साथ इतनी बड़ी जिम्मेदबारी उठा ली हो तो जन्ता जनार्दन को जाकर के उनको प्रणाम करना, नमन करना, उनको आशिरवार लेना ये मुझे अपना करता भी लगता है और मैं देखता था जो फर्स राउन हुआ, मने किसी दोस्तों को कहा था, कि पहले राउन में mamy खिलाब जो लोको मोर्चा लगारे में बैट्रे की कॉसिज कर रहे है पहले राउन में वो पेस्त हो गये , और कल मैरे देखा दूसरे राउन में ये दुश्त हो चुके है यालि पहले लोगों ने पष्ट कर दिया अब ध्वस्थ कर दिया मोधी जी जब केंपेन की आपने शुरुआत की थी तो बढ़े हाई नोट पे यह ऐफेन के शुरुआत हुई थी आपने कहा आपने अपने सरकार के पूरे काम का परिचे दिया आपने development agenda को लेकर आगे बढ़े economy पर आपने बहुत प्रकाश डाला और इसके उपर बहुत काम हुआ भी है अभी इधर अधर एक दो चरण के बाद आते आते आपने जो है राजस्थान में एक rally में किसके पास कितना सोना है, सिल्वर है, चांदी है और उसको वो मुसल्मानों में और घुस्पैठियों में बाट देना चाहते है क्या ये threat इतना real है, क्या आपको ऐसा दिखता है मुझे रगता है शायद आपकी टीम ने मेरा पुरा campaign को track नहीं किया है ये शायद विकास की बहुत सी बाते हैं असे हैं जिसको सायद टी आरपी के हिसाब से बैठता नहीं होगा लेकिन आपने देखा होगा मेरा पूरा एलेक्षन campaign दो चीजों पर पेंद्रीत है एक हमने समाज कल्यान को लिए लोग कल्यान के लिए क्या काम किये और सबसे बड़ा फर्ग है और सरकारों में में ये सरकार में वो ये हैं कि last mile delivery ये हमारी विशेस्ता है नीतिया तो सरक कोई सरकार बनाती है कोई सरकार बुरा करने लिए तो आती नहीं है अच्छा करना चाहती है कि कुछ लोगों अच्छा करना आता है कुछ लोग अच्छा होने का इंतजार करते है मैं ऐसा हूँ कि महनत करके जो अच्छा हो करूँ मेरा हमेशा ऐसा रहा है अब देखिए मैं चुनाव में लगातार बोल रहा हूँ कि हमने गरीबों के लिए जाए चार करोड घर बनाएं। मैं इतना लोगों को कहता हूं कि आप इस तुनावा प्रेशार में जाएं तो मेरी मदद करें कि जुषके घर बनाना भी छूट गया हूं हर गाँ में इत्को इत्को निकलेंगे उनकी सुची में भेजो ताकि जैसे ही मेरा तीसरा टम शिरू होंगा मैं इस खाम को आगे बढ़ना चाहता हूं तीन करोड घर और में बनाना चाहता हूं अब आईश्वान भारत योजना दुनिया के सबसे बड़ी हैं हेल्थ इंशॉरंस और हेल्थ एशॉरंस की स्कीम है यह पच्पन करोड लोगों को इलाज का भरोसा कि अब आपको मोदी हैं मोदी की सरकार हैं पाँच लाग रुटा तक का खर्चों का समाल लेंगे इस बार हमने मैनिफेस्ट में कहा है कि किसी भी बर्ग का किसी भी समाज का किसी भी बैक्ग्राउंड का व्यक्ति क्यों हो जिस भी परिवार में सत्तर से उपर की आईउ कि जो भी व्यक्ति होंगे पूरुस्तरी सब उन सब को हम यह पाँच लाग रुगा तक मोदी लाज की सुविदा देगे कि जो आशा वर्कर हैं आंगनवाडी वर्कर हैं उनको इसका बेनेफिट देंगे ट्रांसजेंडर जितने भी हैं किसी भी आईउ कि क्यों नहों हो हम उनको बेनेफिट देंगे तो यह बात हम लोगों को बताते हैं अब आप देखी जी हमारे देश पर बैंको राष्टेकान हुआ है कि जो मिलकर जब तक करने के खेल चल दाए ना पहले कर्चु के हैं जी सारी बैंके प्राइबेट थी लूट लिया रातो रात गरीबों के नाम पर लूटा गया है लेकिन हमारे देश की बैंके खास्ता हाल हो गई आधे से अधिक आबादी ऐसी थी कि गरीबों के नाम बैंक तो लिया डिक बैंक खाता नहीं किया यह मोदी ने आकर के बावन करोड बैंके खाते खोले और उसका सबसे बड़ा मैंने फाइदा उटाया खाते खोल करके आँकडा नहीं किया मैंने जंधन आधार और मुबाईल इस ट्रीनिटी को लेकर के डारेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर चटीस लाग करोड रुपिये आँकडा बहुत बड़ा होता है थी चटीस लाग करोड रुपिये डारेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर लोकों के खाते में गई अगर मैंने बेंक खाते ना खोले होते तो इनका बड़ा फाइनांसल इंक्लूजिन इस दुनिया में पूरी दुनिया में एक साल में जितने अकांट फिलते होंगे उसे ज्यादा काम हमारे देश में जल जीवन मिशन हमारे देश में जी तीन चार प्रसंद गरों में भी घर में नल से जलाता था वो भी जाता था अर्बन लोकालिटी में आज 14 करोड ग्रामिल परिवारों को नल से जल पहुचा है अब यह सारे का हमें 25 करोड लोग गरीबी से बार ऐसे नहीं है जी हमने उन कि हम गरीब को इतनी ताकत दें कि गरीब खुद गरीबी को परास्त करें और जब गरीब अपने महनत से गरीबी को परास्त करता है उसके बाद उसको गरीबी में वापिस नहीं जाना यह संकर पर बन जाता है और वो देश की शक्ती बन जाता है आज हमें फायता है 25 करोड गरीबी से बाहर आए बहुत बड़ा एचिमेंट है जी दुनिया इसकी तारीप कर रही है जी और यह एक मोडेल बनेगा यह जो डेवलपिंग कंट्री जह हम के लिए मोडेल बनेगा जी अब देखिए 2014 के पहले क्या हो था आए मैफ दुनिया के एक सो पचाथ देशों का समू जिसमें चाइना भी हैं इंदुस्तान भी हैं जिसको हम कहें कि डेवलपिंग कंट्री हैं या जो इमर्जन जी इमर्जिंग एकानोमी वाले देश हैं ऐसो का एक सभू का उनको क्लाजिपाइ करके उन्हों उसका एनालिसे बड़ा इंट्रेस्टिंग आड़ा है एने एक प्रकार से यह इंडिया का प्यर गूप हम कह सकते हैं अब देखे क्या अनरिस हैं 1998 इंडिया पर कैपिटा जीडिप इस प्यर गूप से 30 प्रतीशत के आसपास थी जहने पूरा इंड़ सो देशों का इसे उसमें आटल जी की सरकार थी आएं नाइनटीएड में अटल जी की सरकार है 98 से 2004 अटल जी के अपने कारखल में यह 30 प्रसंट को 35 प्रसंट ले गए अच्छा अच्छा प्रोग्रश इवा लेकिन दुरभागे जेकिजी 2004 में यह सब खिचडी कंपनी आ गए और खिचडी कंपनी ने अटल जी क कि महानज जोदिश पर पानी फेर दिया 35 प्रसंट को 30 पर ले आ गए और लोग यानि इन सारी कंट्रीश ने बारत से जादा अच्छा परफॉर्म किया और हमने बुरा किया यूपीय की सरकार में भारत डेवलपनी वर्ल की अपेशा और गरीब हो गया हमसे गरीब तो वो हमाई सरकार बनने के बाद 2019 तक में आपको खुशी हो गया हम 30 पर से 37 पर पहुंचा दिया और 24 तक मैं जब पहुंचा हूं यह मामला 42 पर संट पहुंच गया है यानि 30 छोड़ा था हम 42 ले और यह हाइस टाइज यानि हमारी इंकम दुनिया के और देशों की अपेक्षा ब अगर आप दस साल के कालखंड बें इंफ्लेशन को भी ले जो महंगाई ठीट नी चर्चा करते ने तो यह दस साल सबसे कम सबसे कम इंफ्लेशन वाला कालखंड रहा है यह इतना सारा जो कहता हूं और हकिकत के अधार पर कहता हूं कि कफोर परीशन करने के बाद एक अचिव किया है जो ही पूरी सरकार को मॉबिलाइज किया है और लक्ष को पार करने के लिए जी जान से जूड़ गए है उसके बावजुद भी मोधी का कहता है बोधी तो ट्रेलर है बुझे तो और आगे जाना है और नहीं नहीं आकांग और मैं बहुत तेजी से बढ़ना चाहता हूँ देश को लेकर के और कॉंग्रेस ना जहां तक मैनिफेस्टों है कोई मुझे बताए क्या चुनाव के अंदर पुलिटिकल पार्टियों के मैनिफेस्टों यह कोई शोपिष के लिए होते हैं क्या सच मुझ में ते मिडिया का काम है कि हरे कुलिटिकल पार्टियों के मैनिफेस्टों की बारी की से जांच परताल कहें मैं इंतजार कर रहा था कि मिडिया करें पहले दिन मैंने एक कॉमेंट तो कर दिया था नहीं कोई आज करनी रहा कि मुझे मैनिफेस्टों देख करके लगता है कि इस पर पूरी तरह मुस्लिम लिखी छाप है तो मुझे लगा कि मिडिया चौक जाएगा जो एनालिसिस करने वाले चौक जाएंगे तेकि पता नहीं अब उनकी घस्तरता कुछ और है मैनिफेस्टों में उनकी तरब से जो परोशा गया है उतनों गुड़ी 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 उशालते रहे हैं फिर मुझे लगता भी तो इको सिस्टीम का बड़ा मिली पखेर लगता है अम मुझे सच्चा ही लेकर जाना पड़े हैं मैंने काफी दस दिन हित्यार किया कि द यह सच्चा ही लेकर के आने पड़े हैं आप देखे साब अब उनके एक महासाई ने अमेरिका में इंटर्यू के दिया तो इनेरिटन्स टैक्स की बात ले आए है पच्वन प्रसंट टैक्स आपकी प्रपर्टी अब मैं विकास और विरासत की बात कर रहा हूं यह विरासत क अब आज तक का इतिहां से वो करेंगे क्या तो फिर मेरी जिम्मेवरी इसाब मेरी रिस्पोंसिबिलिटी है कि मैं देश वास्यों को बताओं कि भी यह इस दिशा में ले जा रहे हैं अब आप तै कि जानाना जनता जनानान का हर्ता है लेकिन मेरा दाइत्व बनता है कि तर अधार पर उनकी हकिकों तो आधार पर मुझे बताना चाहिए वो मैं बता रहा हूँ साम पिटराजी ने जो है इन्हेरिटेंस टैक्स की बात की चो हम लोगों की जमापूंजी है जब हम अपने लोग पुरा बचाते हैं अपने फैमिली के लिए जब हम उसको अपने आने वाली जनरेशन को देंगे तो उस पर भी टैक्स लगेगा और ये टैक्स बहुत अब उन्हें कहीं सगूपा छोड़ दिया तो मैं भी जनर्ड़े के हूंगा ये सवाल आपके मन में कैसे आजाता है भारती जनता पर्टी की विशारतारा साहब है जी हम अपनी विशारतारा के अधार पर कारकम को लेकर के मैनिफेस्टों को लेकर के देश के सामने जाते है कुरपा करके ऐसे महासरव के विशारों को हम पर बंद हो के भाई मोदी जी राहूल गांधी ने एक बात और कही है वो कहते है कि जब वो सरकार अगर उनकी आएगी तो वो एक नैशनल एक्सरे कराएंगे इसी से जड़ा सवाल है इसलिए मैं पूछना चाह रहा हूँ एक नैशनल एक्सरे कराएंगे बात सिर्फ कास्सेंस की नहीं है जो कि वो करते आए हैं उस पर भी हमें आपका मत जानना चाहूँगा बंगर बात को कहते हैं इससे आगे हैं बात कास्ट की नहीं बात जस्टिस की है और वो कहते हैं कि हम एक socio-economic आणिवम एक सर्वे लाएंगे, एक इंस्टिविशंटल सर्वे लाएंगे और उसमें देखेंगे कि किस जाती और एлов, वर्ट के पास क्या है, कितना धन है, कितनी इंस्टिविशन्स में भागिदारी है और उसके बेसिशिस पर हम इस पूरे सिस्टम्स को सम्धी pas डिशंट के एक्षपर्ट मानते हैं जो लोग देश के उतार चड़ाव को बड़ी बारी किसे अध्यन करते हैं सबसे पहले उनका दाइत्व हैं कि वो ऐसे लोगों को पूछे कि जीश्परिसीतियों का वर्णा आप कर रहे हों अगर यह सही है तो सपता साथ पैसर साल तो आपने राज किया भई यह मुसिबत के जन्म जाता है आप हो और आपने अब तक कि यह बरबादी लाए ही क्यों पहले उनका जबाप मांगो भई नंबर वान नंबर तो एक्सर का मटलब क्या है जी मतलब हर परिवार में जाना गर गर चापा मारना अगर किसी अनाज के डिवे में किसी म मेला ने अपने घहने चपा के रखे हैं उसको भी एक्सरे किया जाएगा उनके घहने ले ली जाएंगे जमीनों का हिसाब किताब किया जाएगा और फिर उसको रिडिस्ट्रिबूस करेंगे यह दुनिया में एक माववादी वीचार ने सब किया हुआ है दुनिया यह जमात आए दिन लिख्था पटी करती है न उचूप रही है उनके उनके प्रोटेक्शन में चूप रही है तम बिलके मेरी जिम्मेवारी बन जाती है कि देश को जगाना कि देखिए आपको लूट रही है और दूसरा पार्ट है डॉक्तर मनमान सिंग की वगर उनके हर कि जो भी संपत दियोंगे इस पर पहला अधिकार किसका होगा तो हिसाब कि दब हो साब हो क्या करना चाहते है आपने यह सवाल भी उठाया है 2006 का एक वीडियो जो वाइरल हो रहा है जिसमें मनमोहन सिंग्जी ने कहा है कि गरीब गरीब लोग करीब मुसल्मानों का पहला को दे दिना चाहेंगे और 2004-2014 के बीच में उन्होंने 4-5 बर ऐसा करने की कोशिश की भी है अरे भाई यह तो बड़ा इंटरस्टिन सवाल आपने पूचा है तेरा मेरा जवाब लंबा हो जाएगा लेगे देश के लिए मुझे बताना पड़ेगा अब कॉंग्रेट का इत जोन हुए है नबवे से पेहले का कॉंग्रेस ने पूरी तरह इस बात को खरिश कर दिया। उसका उसका विरोध किया उसको दबाने की कोशिश की है यहन्रे के पहले कह मांका टसक है, फिर उनको जितनी भी कमिशन बने, जितनी कमिटिया बनाई उसके भी रीपोर्ट्ס OBC के विचार के पक्ष में आने लगे अब उनके छे भारोसे कोगी वो नकारते रहें, रिजट करते रहें, दबाते रहें नबे के दसक में उनको लगा गभी अब इसको जरा उनकी वोट बेंक की राजलित्री के अनुसार उसको टन दिया जाए उन्होंने पहला पाप के क्या, नाइन्टीज के दसक में करना टका में उन्होंने धर्म के आधार पर आपको याद होगा, करना टका में उन्होंने धर्म के आधार पर मुसल्मानों को OBC गोशित कर दिया यानि देश के OBC को नकारना उस विचार को दबाना, उस विचार को रिजेक्ट करना, लेकिन राजलीती खाकर मुसल्मानों को OBC गोसित करते ना आए केंद्र से कॉंग्रिस गई, 2004 तक ये प्लान ठप रहा, उनका इरादा पक्का नहीं हुआ, 2004 में उफिराए, तो आते ही आंद्र में मुसलिम को OBC कोटा इदेना ताय का लिया, मामला कोट में जाके उलज गया, अब OBC के 27 परसंट जो आरक्षान मिला हुआ है, भारत के संसद में दिया है, समीधान के मुल्भूत भावना के प्रकाश में दिया हुआ है, 27 परसंट सहद लगाने के उन्होंने तहरी करती, डाका दानने की कोशिश की है, 2006 में, नेशनल डेवलप्मेंट काउंसल की मिटिम भी जी, NDC की, मन मोहन जी ने बयान पर भात बड़ा हंगाम हो गया, दो साल कॉंग्रेट पूरी चूप रही, 2009 के गोश्रापत्र में, फिर से इसका जिकर किया, 2011 में, केमिनेट नोट है इसका, 2011 के केमिनेट नोट में, वो भी सिके, 27 परसेंट हिस्सा डाका डाल करके, उसमें से मुसल्मानों को दे देना, उन्होंने तै किया जी, 2012, UP चुनाओ में भी, उन्होंने इसकी एक असफल कोशिश की फायदा नहीं हुआ, 2012, आंदरा हाइट कोड ने इसको रिजक कर दिया, रद क कानूनी जज्मेंट आ गया, एसी में गया, सुप्रिम कोड में गया, वहाँ उनको कोई रिलिफ नहीं मिला, 2014 के गोश्रापतर में भी, धर्व के आधार पर आरक्ष्ण की बाद कहीं है, जबकि हिंदुस्तान का संविधान जब बना, तब तो कोई RSS वाले, BJP वाले संवि चिंतन के बाद पाई किया था, कि भारत जैसे देश में धर्व के आधार पर आरक्ष्ण नहीं दिया जा सकता, दोज़र्चोबीस के चुनाव में आप देख रहे हैं, उनका मैनिफेस्टों, मैंने का इस पर पूरी तरह मुस्लिम लिग की छाप है, यह मुस्लिम लिगी न जिस पकार से लोग बापा साब अबेट करको, अपमानित करते हैं, SC, ST के आरक्ष्ण पर भी खत्रा तलवार लटका देते हैं, OBC का तो जीना मुश्किल कर देंगे, क्या मुझे देश की जनता को प्रसिक्षित करना चीएक नहीं करना चीए, मैं सभी जो भी विद्वान ल जो निस्पक्ष हैं, उनका इदाइत्व बनता है, कि ऐसे थमाइद देश को वो एजुकेट करें, सही चीज़े बताएं। करें के मैनिफेस्टो को? मुझे पकरना की जरूत नहीं, मैंने 1990 से आपको हिसाब दिया जए आगे, जी, उननी सो नव्य का हिसाब देखोगे, उसके बाद आप क्या कहोगे मुझे? अब उसे उसमें अनालिसित करने की ज़रूत ही नहीं पड़ती है। आपको 1990 से लेकर के डॉक्टर मनमोन सिंग जी के 2009 के भयान तक और सारी चीजों को एक टेबल पर लेकर के देखोगे, तो आप बिल्कुल इस वे से क्या निकालोगे भाई? मैं नहीं निकाल रहा हूँ, हरे को यहीं निकालना पड़ेगा भी हाँ मतलब की यह कहें करके यहां जाएंगे वो और यह जो भागिदारी की बात करते हैं इंस्टिटूशन में कि जाजेज OBC नहीं है, मीडिया में OBC का रेप्रेजेंटेशन काम है, इसको आप कैसे दिखते हैं? अब मुझे बताइए, जो 2014 में हम आए हमने ऐसी कोई निती बनाई है क्या जो जिसके कारण किसी को रुकावट हो जाए तो यह उनके पाप है, उनके पापों को देश भुगत रहा है, अगर उन्होंने सच्चे अर्थ में सेकुलरिजम किया होता, सच्चे अर्थ में जिक नाई किया होता, वोट बेंक की राजनिती न की होती, तो यह उनको आज इस प्रकार से जूठे कागजों को ले करके घुमना नहीं पड़ता, मुझे विश्वास है कि दस साल से मैं जो कर रहा हूं, सिती एसी आएगी, कि जितनी बाते हैं उनका जवाब हमी देंगे, क कर देंगे, हमारी सोच के काण बढ़ sé, हमें तीन बार राज़्पती बनाने का मोका हूं आया है, एक बार अतल जी के समये, दो बार मेरे समये, पहली बार हम ने किस کو बनाया, मैनोरेटी को बनाया, अब्दुल्कर लाम जी को बनाया, मुझे मोकां मिला पेहला तो किसको बन बनाया, दलीद को बनाया, दूसरा मोकामिला तो किसको बनाया, आदिवासे महला को बनाया, तो यह हमारे आचरम से पता चलता है कि हमारी सोच क्या है। कि जिस स्टेज में इंडिया का जो डिवेलफमेंट स्टेज है, उसमें कोईलेशन गवर्मेंट काम करेगी या एक स्टेबल गवर्मेंट ज्यादा एफेक्टिव होगा। कि जिस स्टेज में इसे उनकी पार्टी के भीतर जगड़ा हुआ, तो वहां भी उन्होंने फार्मिला बनाई कि ढाई साल एक ढाई साल दूसरा और उन्होंने मामला समाल करके गाड़ी चलाई। और ये भी सचा ही है कि धाई साल के बाद वो मुकर गए है। यहने खुद की पार्टी के साथ दोका किया। खुद की पार्टी के अंदर उनी दोका करने के उनकी प्रवुती। इसका मतलब ऐसी फॉर्मिला कॉंग्रेस के दिमाग में होना ये प्रुवन है। और मैंने अभी कहीं मेडिया में पढ़ा। उनके कोई छोटी से मिटिंग वी ती मेडिया में पढ़ा मैंने। और उसमें ये कहा गए अब आज के स्टिजब मोधी बार बार पूछ रहा है। इतना बड़ा देश किसको सुपरत करे अपको नाम तो होना चीह ना इतना बड़ा देजिए इतना बड़ा अब किसी कम नाम दीजिए कोई तो नाम देना पड़ेगा और क्रिकेट की टीम होत कबड़ी की टीम होती है वो भी कैप्टन बताती है भई आप बताने ही रहो कितना बड़ा देश देख इसको और तब जांकर भिरों को ऐसे फ़र्मिला बनाई है कि भई बन यर बन पीम फ़र्मिला अब एक पीम एक साल रहेगा तो आएगा पूरी नई सरकार बनाएगा कै बनाई है बनाई है अब कोई देश ऐसे चल सकता है इतना बड़ा देश ने तीस साल तक अस्थिरता देखी है मिली जुली सरकारों का दोर देखा है आज दुनिया में भारत के प्रतिक विस्वाफ बड़ा है उसका कारण भारत के 140 करोड लोगों ने एक स्थी मजबूत स्पस्ट बहुमत वाली सरकार बनाई है तो कोई भी भरोसा करेगा है यहां इस सरकार के पात मेंडेट है मिली जुली सरकार पर कोई भरोसा है नहीं करता है और इतना बड़ा देश ऐसे धोड़ा चल सकता है लेकिन आज पार्टी कितने ही बहुमत से क्योंन जीते उसने रीजनल एसपेरेशम को ओणर करना ही होगा और इसलिए हमें पूर्न बहुमत मिला फिर भी हम सरकार NDA की बनाते हैं कि एक पार्टी को पुर्ण बहुमत मिलने के बाद भी देश के राजनीती उजवल भविश के लिए देश के लोकों के एस्पिरेशन के लिए रीजनल एस्पिरेशन को उतना ही रिस्पेक्ट देना चाहिए उतना ही हिस्सा देना चाहिए और ये करेक्टर एंडिये ने डेव की बात की तो उसकी बात हम लोग करेंगे एक सवाल और जिससे पहले कि उस पर आते हैं आप ऑपोजेशन की सारी पार्टी जराहूल गांधी कॉंग्रे सब यह कहते हैं कि मोदी जी यह जो है मैच फिक्सिंग कर रहे है इस चुनाओं पर उन्होंने कहा है कि ED, CBI और EVM के बिन तो हार क्यों गए पर मेरे होम मिनिस्टर तक को जल में डाल दिया था तो हार क्यों चे गए वो अगर ED, CBI से चुनाओं जीते जाते तो ED, CBI का काम तो इतने सालों तो कॉंग्रेस ने किया है वो जीत जाते हैं और इतना बड़ा देश एक मुंसिपल्ड का चुनाओं फिक् तो हृचिस बात का है कि ऐसी बाते करने वालो को आप मिडिया के लोग उनको पूछने के वजह थापको पूछते हूं थोड़ा सा यह जिसमा एक बात प्रता सा है जी मैं मानता हूँ कि पिछल ज涼 कई दिनों से ह क्ए Indie alliance के लोग इतने निरास हो चुके इतने निरास हो च क्योंकि पराजय के बाद भी लोगों के सामने जाने के लिए कि उनको तरी इसलिए मैं समझता हूँ शायद वो अभी से ये सारे तर्क ढून रहे हैं कि पराजय के तर्क क्या होंगे शायद उसी की उनकी इंटर्नल एक्सरसाइज है जाएगे मोदी जी दो स्टेट्स अहम है इस चुनाव में एक है करनाटका और एक है महराष्ट्रा करनाटका जहां पर अभी आपकी हार हुई की विधान सभा के चुनाव में और महराष्ट्रा इसलिए क्योंकि वहाँ पर एक अजीब सी खिछड़ी बनी हुई है तीन पाटियां दो प सबसे पहले शुरुवात करते हैं करनाटका से तो हरी प्रसाद जी जो हमारे वहां के एडिटर है वह आप से कुछ सवाल पूछना चाहते है हरी प्रसाद जी स्वागत है आपको करनाटका जी नेहा हिरेमत मुर्डर केस बाड़ चर्चेक आए नेहा खिल इंसर दर कैंपस आप क्या सोच रहे है यह अभी फोकस शिप्ट हो रहा है क्या करनाटक का चुनाओ का फोकस आइसे इस्यूस को शिप्ट हो रहा है देखिए नदाजी का कारकम वहां चल रहा था और इतनी बड़ी गटना गटी थी और ऐसी चीजों में हमें वो किस दल के थे वो कॉंग्रेस के थे उसकी बेटी की हत्या हो गई तो हमारा क्या यह हमारे समस्कार नहीं है नहीं हमारी सोच है और एक मान भी यह सम्वेदना का विशय है और मैं मानता हूं का अच्छा हुआ और रग देख जी ने इतनी चुना उनके स्वांतमाना देने का प्रयास किया है यह पूरी तरह मानवियक वहवार है मैं भी अब मुझे मैं पताता हूं कि शाहिद कुन सा चुनाव मुझे आतनी है लेकिन राहुल जी का कहीं पर हुआई जहाज मैं कुछ गढ़बर हुआ तो मुझे पका चला तो मैंने तुन यह हमारा करता भी मनता है मैं गुजरात का मुखिमत देता और दमन में मेडम सोनिया जी फिर हमारे एहमद पटेल से हो सारे लोग उनका हेलिकॉप्टर एक दिम से क्रैश कर गया मुझे पता चला मैंने तुन फोन किया मैं यहाँ से आपको एर अबिलन भेजता हूं तो एह सारामत भी बिल्कुल हम लोग सारामत है यह बाठीक है है हलिकॉप्टर को नुक्सान हुआ है लेकिन हमें कुछ तकलिफ नहीं हुई है एक बार सोनिया जी काशी गई इलेक्शन कंपेज में और वहां उनको तब यह एगनम खराब हो गई तो मैंने तुन यहाँ से सब को भ यह यह राजनेती से परे होते हैं चीजे तो मेरे लिए किसी कभी किसी भी परिबार में आपती आ जाए यह हमारा राजनेती से उपर उटकर के ही वेवार होना है चाहिजी regarding the guarantee schemes in Karnataka Congress promised five guarantees and they after coming to power they delivered that one they as per their promise they they are delivering that one now whereas in BJP BJP is more in the last election you lost there only 66 seats you able to win there BJP able to win there now again यह दिरोपा जीत का leadership और उसका बेठा का leadership में ज्यादा focus हो रहा है इसका वज़े से तोड़ा सा बीजेपी का अंदर भी कुछ लोग नाराज भी है उदर वो एक्चुली आपका मन में करनाटका में अभी BJP कितना सीट जी सेते हैं क्या है नमबर वन करनाटका की जनता पश्चाताप कर रही हैं कि हमने इतनी बड़ी गल्ती कर दी इनको बिठा दिया तो जन समर्धन वारा कम नहीं हुआ है जन समर्धन वारा बड़ा है लेकिन इनोंने इतने ही कम समय में हैं सियम कौन अभी भी वह बात सैटल नहीं हुए शपद दुआ है सियम का लेकन सैटल नहीं हुआ है अपने आपको सियम मानने वाले लोग बहुत है उसमें अब कानूल में होस्ता देखिया चर्मरा गई है बंबलास हो रहे हैं हत्याय हो रही है आर्थिक स्थिति पूरी तरह कं पूरी नहीं है तो बड़े बड़े कर दिया हुना में और फिर टैंग लगा है ऐसा होगा तो यह मिलेगा वैसा होगा तो नहीं मिलागा बटलब आप जनता के साथ दोका भी कर रहे हो जब हमने कहा कि भी हम इन लोगों को आईश्मान काड़ देंगे बटलब देंगे फिर इप जन बड़ लगा गर उसमें बहिमाने नहीं नहीं खड़े चाहिए अभी जब हमने का हम सत्तर साल से उपर के किसी भी वर्क के वेक्ति होंगे इनको आईश्मान काड़ देंगे बटलब देंगे आप में यह हुम्मत हो इसी है उन्होंने किसानों की जो योजना थी उर बहुत बड़ा रोल है दुनिया मैं जब जाते है तो बैंगलूरू कहते ही ऐसा लगता है वो जैसे परिचीत है एक हब के रूप में जाना जाता था आपने देखते ही देखते इसको टेंकर हब बना दिया और टेंकर में भी माफिया स्वाई चल रही है पानी के लिए इमांट भी कम कर देखते है यहने एक के बात एक आपने ऐसे नेगेटिव काम किये हैं जिन मुद्धों को लेकर के वोट मांगा उन मुद्धों को आप बोट देनी पर रहे है अचा डब्टू सीयम वो अपने भाई के लिए वोट मांग रहे है और वो खुद सीयम बन सके इसली है सब खेल खेल कर हे हैं वो सीयम से हटे इसके लिए भी खेल खेले जा रहे हैं जहां तक भारतिय जनतापार्टी का सवाल है हम टीम स्पिरीट से काम करने वाजे लोग है भले मेरी टीम ने मोदी को आगे की आले के मेरी दो कम पूरी टीम काम कर दिये जी उसी प्रकार से ये दुर अप्पा जी हमारे वरिष्टन नेता हैं लिग काम पूरी टीम कर रही है और टीम महनत करती हैं लोगो बिष्वाथ भी हैं और हम आगे बढ़ रहे हैं The second phase election of Karnataka, that is the, in nation it is the third phase, but for us in Karnataka it is the second phase election for 14 series. There is a northern part of Karnataka, majorly drought hit, places are there. Now, regarding this drought, Bahrami, already Congress is claiming that we went to Supreme Court, now central government is forced to give a rightful compensation. What's your opinion about that? Look, Siddharah was the former government, and there was a drought. I called the whole team here, or Prime Minister, I called them in the term. I said, first, we need to make a change of light and light. We need to make a change of light and light. Now, the question of State Disaster Relief Fund is, our government has already, the case of Kendra, has been given to them in the bank, and given them. What happened? What happened? Our inter-ministerial team, it has also been given to us, which we have not made. Some people have been given to us. It has been given to us. The team has been given to us. It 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 has been given to us. I have given a memorandum. The government has been given to us. The government has given a team, and they have surveyed. They have sent us to us. He has made the decision as well. This process is in a whole process. The Amandong Prism went along. We have said, Where is this a position? We have said, How are we with the election commission? We want to give this thing. Even about NDRF, we have released the regime. How are we doing to you? I want to tell you about something about Megal Jigniter. जो आपने 2019 में जीती थी, लेकिन इस बार महराश्टर में पूरी खिचडी बनी हुई है, शिवसेना और NCP टूटी है, उनके दो पार्टनर आपके साथ है, जो दो गूठ है आपके साथ है, क्या उद्धव ठाकरे जी और शरत बार जी के साथ, या उनके पक्ष में, आप कोई एक सींपतिकी लेहर देख रहे हैं? दिखे, पहली बात तो मैं महाराश्टर के सभी लोगों को मेना नोशा, और अच्छी बात है कि मैं अलग से महाराश्टर के विशेगोले तरिकाप से बात अब देखे, ये बात सही है कि वहां लंबे अर्से से मिली जुली सरकार चलती है, बिलास राव देशमुक थे, तब से लेकर के आप देखे, इवन शरत पावार भी जब मुख्यमंत्री बने थे, वो भी और नोबहुमत के साथ अकले नहीं बन पाए थे, दूसरा महारास्टर का दुरभागे रहा है कि लंबे अर्से से पांच स साल तक कोई एक मुख्यमंत्री रहा नहीं है, एक भी व्यक्ति पांच साल मुख, देवेंदर फड़ंविस, पहले व्यक्ति थे, लंबे अर्से के बाद, जो एक पूरास कारकाल मुख्यमंत्री रहे है, और पूरी सरकार बेदाग रही, पूरी सरकार लोगवा का बना कि जो लोग हमारे साथ चुनाव लड़े हैं, जो लोग हमारे साथ चुनाव लड़े हैं, जो लोग हमारे साथ चुनाव लड़कर के महाराच्छा के लोगों से भोट महांगा, लेकिन मुख्यमत्री बनने के फुद के व्यक्तिकत महत्व कांख्या के कारण और उसमें अहंका साफ ठाकरे के जमाने से बनी बनाई जोडी को दोका दे दिया और उसका लोको को गुष्षा है बीजेपी के प्रती सिंपती है दूसरा जिए शिवसाना के अंदर जो तुफान खड़ा हुआ या एंसिप अंदर जो तुफान खड़ा हुआ वो साफ साफ दिखता है कि जब कि आप अपने परिवार के लोगों को ही प्रात्थिकता देते हैं और बाकियों को नहीं देते हैं, तो कभी ने कभी तो कठी नई स्वता होती है, सारदराव के घर में जो मुसिबत है हुँ कि पारिवाली जगडा है, बतीजा समाले कि बेटी समाले है, यहाँ भी इनका आपक्षम नेका उपर आए कि खुद का बेटा भले अभी जैसे यहां एक परिवार में कॉंग्रेस के चल रहा है उस पर तो वो जगड़ा उनका है जी और मैं मानता हूं हमारा देश इस प्रकार के पारिवारी जगड़ों के परती नफरत करता है शिंपती नहीं करता है तो यह बिल्कोल ही आप सिंपती सब्द लेकर के सिंपती दिलवानी के अगर कोशिश करता है तो मैं समाता हूं वो भी फेल जाने वाली है लोग नफरत करते हैं लोग ऐसे चीजों को स्विकार नहीं कर सकते हैं तो यह तुमारे घर के जगड़े तुम गर में निपनों नहारा को क्योँ परबात कर रहे हैं तो गुष्छा है तूसरी बात है जहां तक आज सिंदजी के नितृत कमें जो सरकार चल रही हैं भागती जनता पार्टी का ज्यादा सिटे होने के बाद में त्याग किया है त्याग महरास्थ्टा की भल बहाई के लिए किया है को जोबतों को उस जटा इंदा माहराष्ट के लिए जीते हैं, हमारे लिए नहीं जीते हैं, हमारे लिए नहीं जीते हैं, और इस चुनाव में ये सिंपती हमारे पक्ष में है कि इतना बड़ा दल एक मुख्यमंत्री सफल रहा हुआ मुख्यमंत्री वो आज डेप्टी सीम बन करके भी एक प्रकार से खुद के सम्मान को छोड़ करके आज भारतिय जन्रता पारटी सिर्फ और सिर्फ महराष्टर के उजवल भाविश के गए और मैं मानता हूं हमारे देश में है बंगाल बरबाद हो गया कोलकरता एक दिस एक नमिको कटायू करता था लेकि महा इस प्रकार को उठापक्ठर के जाज ने बरवाद करतिया बीहार और उत्तरप्रदेश अस्तिव्टा के राजनेते ने तभा करके रख दिये थे महाराष्ट को इस हालत में जाने नहीं देना चाहिए मुंबई देश के आर्थिक राद्धानी है हमें देश हित में भी महाराष्ट में मजबूती के साथ आगे बढ़ना चाहिए और ये बात हम महाराष्ट के जनता को समझा रहे हैं उनको कन्वे कर रहे हैं और महाराष्टर की जन्ता बहुत पोजिटिव रिस्पॉंड दे रही है थी महाराष्टर में BGP, शिवसेना और NCP की महायूती बनी है लेकिन इस चुनाओ में आखरी समय तक सीटों की खिचातान बहुत चल रही है अभी तक टिकट का वितरन भी बहुत जगा पे नहीं हुआ है ये महायूती पर एक बड़ा सवाल नहीं है खड़ा करता मुझे रखता है ये जो पहले दो वाक्य बोले ले उसके सिवाए बाकी सब जो बतार वो उन लोगों का प्रॉब्लेक है मिल जुल करके सिटे तह करके चल पड़े है जी और वैलिन एडवांस कर दिया है सिवसेना, बीजेपी और न्सीपी इतीनों ने इसको कर लिया है सामने जो नकली पार्टियों का मेलाब मेलाब है वहाँ नहीं हो पा रहा है जी उल्टा है कितनी सीटे देखते हैं आप अरश में पिछली बार एक तालिस आई थी इसलिए पूछराने सबार हम बहुत ताकत के साथ आगे बढ़ रहे हैं बोड भी बढ़ेगा सीट भी बढ़ेगी सर 2017 में आप ही की सरकार ने शरत पवार जी को पद्म विभूशन दिया था जो देश का सेकेंड हाइस सिविलियन ओनर है लेकिन पिछले मंगल बार को शरत पवार जी ने एक कहे दिया मराठी में पते मराठी तासे मना ले कि मोदी जी देशा से नवे पुतीन है आप नए पुतीन बन रहे हैं आप इस कमेंट को कैसे देखते हैं मैं उनका आदर करता हूँ आज भी करता हूँ और मैं मानता हूँ सार्वजनिक जीवन मैं लंबे अर्षा तक जिन जिन लोगों ने काम किया है वा हमारे साथ रहे न रहे हमारे विरूद बने वह अलग बात है इसका मतलब यह हुआ कि जिसके अंदर वो पुतीन को देखते हैं उसकी सरकाँ से एवोड लेकर के वो गर्व कर रहे है यह तो बहुत-बड़ा कॉंट्राडिक्शन है लेकिन वो गर्व कर रहे हैं जहां तक मेरी पार्टी की सोच और व्यक्तिकर तुबसे मेरी सोच अब देखे हमने भारत रतन दिया तो किसको दिया प्रणमुकर जी नर्से माराओ चौदरी चौनंसी जी करकुरी ठाकोर और इस देश में किसे ने क्वेस्चन नहीं कि अक मुदी जा अप इनको क्यो भारत रतन दे रहे हैं सब को लगता है यार यह यह डूठा ड लेकिन निरने उसके अधार पड़ी होता है आप प्रणमुकर देखे मुलायम सिंग जी असम के तरून गोगई जी पीए सांगमा जी जमीर जी एसम कर्ष्णा जी आप देखे जी सारे लोग हैं दूसरी पारे जोगे हैं हमने उनको पद्व दिया हम पद्व देते उनको अ तो मैंने पूरा पद्मपुरसकार तो मैं मनता हूं कभी अगर आप स्टोरी चलाएं वीडिया के लोग इंट्रेस्ट करें भारत में पद्मपुरसकार को कैसे परिवर्तित किया गया कैसे पद्मपुरसकार एक प्रकार के सच्चे अर्थ में सम्मान बना दिया इतना बड़ा काम उन्हें किया है अगर तारीफ होनी चाहिए दिस भात की होनी चाहिए कि आप बहुत बड़े सोच वाले लोग हैं कि आप ऐसे ऐसे नेने करते एक प्यस्टन नहीं होना चाहिए कि आपने उनको क्यों दिया नहीं देने करते हैं